हम्म, वेरी गुड आफ्टरनून बच्चों, कैसे हैं आप लोग? How are you? Arvind, Kanchan, Radha, Meenu, Aarush, Ruby, very good afternoon. तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज के अपने इस वर्क को, जिसमें हम फिर से उसी उन्हीं क्वेश्चंस को लेने वाले हैं जहां पे हम वर्क कर रहे थे। So let us not get late for this. तो आज जो हम क्वेश्चंस देखेंगे, these questions would be from the question number I think 85 और 90। I think ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। Through the long hot summer, if you plan to train hard continually, you will need to act, uh, acclimatize yourself. अगला क्वेश्चन देखेंगे। हाँ, इसको तो हमने कर लिया था। I bear no malice, yes, ये क्वेश्चन हमारा I think last था आईपीसी के लिए। यस, इंडियन पीनल कोड, ये आपने सबसे लास्ट में देखा था। तो इसके बाद जो क्वेश्चन है बच्चों 91 है। एक मिनट हम इसको देख लेते हैं। <clears throat> Globe, sphere, spectator, spectre, ball. Yes बच्चों, अच्छा ठीक है, डी आप आंसर कर भी रहे हैं, 90 का डी है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चंस यहाँ पे क्या पूछ लिए हैं? ग्लोब, स्फीयर, स्पेक्टेटर, बॉल। एक मिनट, इन्वेस्टिगेशन, डेलिब्रेशन, ठीक है बच्चों, मुझे समझ में आ गया है कि क्वेश्चंस देखो, इस 91 क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या दिया गया है। आपको ऑड वन आउट करना है, ऑड वन आउट मतलब तीन एक जैसे हैं और एक अलग है, तो बताओ जरा कौन सा बनेगा। स्पेक्टर आंसर है, बिल्कुल सही बात है। एक्चुअली ग्लोब को देखेंगे गोल है, स्पेयर को देखेंगे गोल है, बॉल को देखेंगे गोल है, लेकिन बच्चों ये स्पेक्टर होता है, स्पेक्टर का मीन्स है बेसिकली किससे, ये मतलब कोई, अ, सुपर नेचुरल थिंग है, सुपर नेचुरल थिंग। तो सुपर नेचुरल का मतलब हम देखें तो क्या बनेगा, यानी कि कोई भूत, गोस्ट एटसेट्रा। तो इसको हम यहां पे देखेंगे तो आंसर हमारा क्या बनेगा, सी, ये ओड वन आउट बनेगा। अब जरा इसमें देखते हैं odd one out, investigation, deliberation, exploration या फिर प्रोब। बताओ इनमें से कौन सा हमारा वर्ड अलग है। यस बच्चों, राधा, मीनू, कंचन, रूबी, तलत, श्वेता, सभी बच्चे बताएं, दिलीप, अरविंद। ओके, बी बता रहे हैं मैक्सिमम बच्चे, डेलिब्रेशन। अगर हम देखें प्रोब, तो जैसे हम, जैसे पुलिस प्रोब करती है, इन्वेस्टिगेशन भी बच्चों पुलिस करती है, और ये जो एक्सप्लोरेशन है इसको भी पुलिस करती है, मतलब चीजों को, साक्ष्यों को ढूंढने के लिए इन्वेस्टिगेशन, एक्सप्लोरेशन, प्रोब। लेकिन जो डेलिब्रेशन है, डेलिब्रेशन कोई भी कर सकता है। डेलिब्रेशन का मीन्स होता है सोच विचार, सोच विचार। तो आंसर हमारा बी बनेगा, ये ओड वन आउट हो जाएगा। वेरी गुड बच्चों, कीर्ति, मीनू, शैली, दिव्या, राधा, छाया, बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन आपका कैसा है, पीक्यूआरएस वाला। यहां पे ये पार्ट जो का त्यों होगा, ये पार्ट जो का त्यों, ये बीच में जो पीक्यूआरएस है इनको आपको फिक्स करना है। तो सभी बच्चे बताएं एक अच्छी सीक्वेंस बना के, when he was given the cup of hemlock, who were standing around him continued to talk to his friends, that Socrates, as he drank it, history says. तो यहां पे हमारा आंसर क्या होना चाहिए?
यस बच्चों, ओके, बी ए डी, कई सारे बच्चे अलग-अलग कह रहे हैं, कुछ बच्चे बी कह रहे हैं, मीनू, नेहा, ठीक है जी, ऑल राइट बच्चों, देखो ध्यान से देखो, <clears throat> अगर हम इसको एस से शुरू करें, देखो history says that Socrates, history says that Socrates when he was given continue to talk to his friends, है ना, who were standing around him, तो बच्चों सीक्वेंस नहीं बन रही। एस से देखते हैं, वे हिस्ट्री सेज दैट सोक्रेटिस, तो बच्चों थोड़ा सा जम रहा है, तीनों में एक है, तो इसका मतलब इनमें से बनेगा। अब देखो सेकंड नंबर पे क्या है, क्यू, हिस्ट्री सेज दैट सोक्रेटिस, है ना। अब क्यू को पहले देखेंगे, हु वर स्टैंडिंग, तो बच्चों सोक्रेटिस के बाद में हु वर स्टैंडिंग आ ही नहीं सकता, यानी कि ये गलत हो गया, तो एस के बाद में आर आएगा, दैट Socrates continue to talk to his friends, है ना, हु वर स्टैंडिंग अराउंड, तो फ्रेंड्स के बाद में हमें पता है इसके बाद में एज अ रिलेटिव प्रोनाउन ये बनेगा, हु वर स्टैंडिंग अराउंड हिम, तो बिल्कुल बन गया, आर के बाद क्यू, फिर P, when he was given the cup of hemlock, है ना, एज ही ड्रैंक इट, तो बच्चों यही बनेगा। मतलब अगर दो में देखो ये तो सीक्वेंस बन ही नहीं रही पूरी तरह से, इन दोनों में मिलाएँ तो आप इसमें देख सकते हैं आंसर आपका बी ही बनेगा, मतलब ए वाला फिट नहीं बैठता, और बाकी की तो बात ही नहीं है, ये तो पूरी तरह से गलत हो गई, क्योंकि एस के बाद बच्चों सीधे से आप एस के बाद में अगर क्यू लगाएँगे दैट सोक्रेटिस हु वर स्टैंडिंग, तो ये कोई बात बनती ही नहीं है। ऐसी चीजों को एलिमिनेट करना है एकदम। आंसर समझ में आ गया आपका, बी बनेगा। अगला क्वेश्चन देखो, फिर से पी क्यू आर एस है। I met a poor women all in tears, ये जो का त्यों रहेगा, ये बच्चों जो का त्यों रहेगा, bewailed, bereaved, bereaved as they were of his industry. तो बताइए क्या बनाओगे इस क्वेश्चंस में, आप क्या बनाओगे?
ओके, बी होना चाहिए, सी होना चाहिए, गुड, 94 का, वेरी गुड बच्चों। बी और सी में आप जा रहे हैं, दैट्स ग्रेट, राइट बच्चों, राइट, बहुत अच्छे। चलो एक बार सी को चेक करते हैं। ज्यादातर बच्चे जब सी कह रहे हैं तो आर से शुरू होगा, भाई हम जरा, अच्छा एक बात है, पक्की आर से हो रहा है, फिर दो में एस है और एक में क्यूपी है। अब बच्चों मैं एक छोटी चीज आपको यहां पे बता दूं, रूल ये कहता है कि इनके होने की संभावना ज्यादा है, चारों में आर आ रहा है फिर एस एस है, लेकिन नहीं भी हो सकता, जरूरी नहीं है, बट क्लू इस पे जाएगा। तो हम आर के बाद में देखते हैं, I met a poor man all in tears, all in tears who told me. तो भाई सही बात है, पुअर वुमेन के लिए हु लग रहा है तो ये करेक्ट है, आर तो इसमें सोचने की जरूरत नहीं है, आर से शुरू करेंगे। हु टोल्ड मी दैट, क्या बताया बच्चों इसने, इसने बताया एस पे आ जाओ। Who told me that he was not able to pay, ये तो कोई बात नहीं हो रही, बल्कि ये कहेगी अपने हस्बैंड की बात, तो यहां क्यू पे आ जाएंगे। Her husband had been, had been arrested for a debt, है ना। पी को अगर मैं देखूं, who told me that and दस, ये भी नहीं बनती बात, तो पी वाली बात नहीं, तो बच्चों यही बनेगी, एग्जैक्टली आंसर आपका सी जाएगा। मतलब मेरे कहने का है कि अलग-अलग चीजों को ट्राई करके आपको देखना है, आपको यह समझना है कि क्विकली हम उसका आंसर कैसे निकालेंगे, उन सारी टेक्निक्स को यूज करना है। और अगर आप इसकी प्रैक्टिस बनाते हैं तो ये टेक्निक बच्चों आपकी बड़ी क्विक हो जाएंगी। प्रैक्टिस का मतलब क्या है, यही टेक्निक्स आपकी क्विक हो जाने वाली हैं और आप फटाफट आंसर कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस से कर सकते हैं। तो बच्चों आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 95 पे आते हैं, the feminine form of colt. तो कोल्ट का फेमिनाइन, कोल्ट इसका मतलब क्या है बच्चों, ये मैस्कुलाइन है, इसका फेमिनाइन क्या बनेगा, मेयर, बिच, फिली या ईव। इसको मैं देखूं तो ये बच्चों मेयर किसका बनता है, हॉर्स का, बिच किसका बनता है, डॉग का, है ना। ईव बताओ किसका बनता है, है शीप का या कुछ और होता है। और फिली जो होता है वो बच्चों कोल्ट का बनता है, फिली इज द कोल्ट। ये बछड़ी और ये बछड़ा कुछ इस तरह से होता है हिंदी में अगर देखें, फिली बनेगा बिल्कुल बच्चों। इव रैम, एग्जैक्टली ये, ये गड़बड़ हो रहा था, रैम का है, हाँ ठीक है, रैम का मीन्स है भेड़ा और ये भेड़ है, वो जो टक्कर मारने वाले होते हैं, तो आंसर हमारा सी जाएगा। वेरी गुड बच्चों। Find out the correct sentence. आपको इनमें से बच्चों करेक्ट सेंटेंस को फाइंड आउट करना है। He was astonished at his success, astonished in his success, for his success, of his success या एट। आपको बताना है इनमें से बिल्कुल करेक्ट कौन सा है, कौन से में एस्टोनिश्ड के साथ में करेक्ट प्रपोजिशन का यूज हुआ है, हमें फाइंड आउट करना है। बहुत अच्छे बच्चों, सीधी सी बात है, वंडर्ड एट, सरप्राइज्ड एट, तो बच्चों एस्टोनिश्ड भी एट ही होगा, होगा नहीं मतलब ये होता है, ये ध्यान रखना है, क्योंकि वंडर वाली जो चीजें उनमें हमेशा हम एट लगाते हैं। राखी करेक्ट बात है कि नहीं? तो आंसर हमारे यहां पे ए बन जाएगा, answer would be A. Correct the following sentence, it was bitter cold, इसको आपको ठीक करना है। It was bitter cold, तो हम कैसे सही करेंगे बच्चों इसको? How to make this sentence correct, हम इसे कैसे करेक्ट करें? अच्छा ब्लर हो रहा है, बस एक मिनट रुक जाओ, मैं इसको, मैं इसको यहां पे इस तरह से आके फिक्स कर देता हूं। अब मुझे बताना, अब ये ब्लर होगा तो, अब ये ब्लर नहीं होना चाहिए, चाहे कैसे भी इधर उधर घूमे, वो ऑटो पे था। बिटरली कोल्ड, बहुत अच्छे बच्चों। एक्चुअली कोल्ड जो है वो क्या है, एडजेक्टिव है। जैसे हम कहते हैं कोल्ड कॉफी, भाई यही तो है, cold tea, cold coffee, adjective. Adjective के पहले अगर आप लगाओगे तो बच्चों बिटर क्या होता है, एडजेक्टिव ही तो होता है, कड़वा। तो आप बिटर नहीं बल्कि बिटर का क्या लगाओगे, एल वाई, एडवर्ब का यूज करेंगे हम इसके पहले, तो हम कहेंगे it was bitterly cold. कहां पे है, ये रहा। तो आंसर आपका डी बनेगा। बहुत अच्छे बच्चों, देखो देखो ज्यादातर बच्चों को एक्सप्लेनेशन भी पता है, मुझे अच्छा लग रहा है। करेक्ट बच्चों जी, राहुल फाइन, थैंक यू। अब बच्चों इसको देखो, we are visiting, we are visiting a satellite town. तो आपको ये बताना है यहाँ पे आई थिंक कि सैटेलाइट टाउन होता क्या है, सैटेलाइट टाउन क्या होता है। A town nearest satellite station, economically और <coughs> अदरवाइज डिपेंडेंट ऑन अनदर, या फिर टाउन बिसाइड अनदर टाउन, या फिर town having scientist in the majority. हम क्या कहेंगे बच्चों, सैटेलाइट टाउन से हमारा मींस क्या बनेगा?
बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल सही है। मजेदार बात क्या है, ये देखो, ये रहा दिल्ली, है ना, ये रहा यहाँ पे गुड़गांव, गुड़गांव, ये रहा यहाँ पे बच्चों गाजियाबाद, गाजियाबाद है, गुरुग्राम है। ये लोग क्या करते हैं, यहाँ से इधर जाते हैं, सुबह के टाइम इधर जाती है भीड़, शाम के टाइम वापस आती है। क्या करने जाते हैं इस दिल्ली में, क्यों जाते हैं बच्चों बताओ? पैसा खींचने वहाँ से। सुबह जाते हैं, शाम को आते हैं। हर 30 तारीख या 1-2 तारीख में 50, 60, 70, 80 हजार या 2 लाख 5 लाख जो भी इनके मन में लेके आ जाते हैं। इसका मतलब बच्चों, अ टाउन इकोनॉमिकली और अदरवाइज डिपेंडेंट ऑन अनदर टाउन। दिल्ली को हटा दो, गाजियाबाद गायब, गुड़गांव गायब। मतलब कहने का है कि गाजियाबाद को सैटेलाइट सिटी कहा जाता है बच्चों, ये ध्यान रखना है आपको। अर्न मनी, एग्जैक्टली। अगला देखो, these 3 of the 4 items in the question are alike, अलग-अलग हैं, a certain way and so form a group. तीन एक जैसी चीजें हैं, choose the one which does not belong to the group. Apple है, ऑरेंज है, पाइनएप्पल है और बच्चों टोमेटो है। बताओ, ये तो आसानी से बता दोगे जी। अर्चना आंसर करो, कोई बात नहीं। एग्जैक्टली बच्चों, बहुत अच्छे। कीर्ति, मीनू, दिलीप, सीधी सी बात है भाई। ये एप्पल हमारा क्या है बच्चों? ये एप्पल हमारा फल है, है ना। थोड़ा सा इसको नीचे ठीक कर देते हैं। ये एप्पल है, ये ऑरेंज है आपका, ये पाइनएप्पल है आपका, और ये बच्चों क्या है, टोमेटो। तो देखो टोमेटो सब्जी, सब्जी है, वेजिटेबल है, और ये सारे के सारे फ्रूट्स हैं, है ना। तो ये अलग हो गया, टोमेटो आपने कह दिया। इसमें फिर से देखो टाउन, विलेज, होम, मेट्रोपोलिस। बताओ बच्चों, चा-, तीनों में से, चारों में से तीन एक जैसे कौन-कौन से हैं? किसको आप अलग है? विलेज को अलग करेंगे, होम को अलग करेंगे। प्यारे बच्चों, होम वो है जहाँ पे जो अपना होता है। टाउन, विलेज, मेट्रोपोलिस, ये पब्लिक के रहने की जगह है। इनमें बहुत बड़ी पब्लिक रहती है, जनसंख्या रहती है, कहीं ला-, 10 लाख से ऊपर। मेट्रोपोलिस, मेट्रो सिटी, अ, मेट्रोपोलिस सिटी कहलाता है। विलेज में भी और टाउन में बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन होम जो है इसमें बच्चों आप अपनी फैमिली को लेके रहते हो। ये तो नहीं कि पूरे विलेज को आपने अपने घर में रख लिया, ये मेरा पूरा विलेज मेरा घर है, ऐसा हो ही नहीं सकता। टाउन को अपने रख लिया, नो वे। अब इसमें बताओ, पैंथर, चीता या पैंथर जो भी होता है, वेल, लायन, क्रोकोडाइल।
तो इसको देखोगे बच्चों, क्रोकोडाइल पानी है, लायन तो थल पे रहता है, वेल, पैंथर। ये बच्चों ये भी क्या खाता है, ये कार्निवोरस है, कार्निवोरस है, कार्नी। ये वेल जो है ये कैसी है, ये भी कार्निवोरस है क्या? नहीं। कैसे बनाओगे? ओके, देखो इसमें जो आंसर दिया गया है वो मुझे सही लग रहा है। पैंथर, वेल और लायन ये तीनों बच्चे देते हैं, है ना, यानी ये मैमल्स हैं बच्चों, ये मैमल्स हैं। मैमल्स का मतलब होता है जिनके स्तन हो, बच्चों को अपने दूध पिलाएँ। व्हेल भी पिलाती है, ये भी मुझे याद है। और क्रोकोडाइल जो होता है ये बच्चों कैसा होता है, रेप्टाइल में आता है, रेप्टाइल, ये अंडे देता है। <clears throat> रेप्टाइल में आता है क्रोकोडाइल। ये सारे के सारे मैमल्स हैं जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं। हाँ, एग देता है बिल्कुल। तो ऐसे करके भी तो क्या क्वेश्चन पूछा है, देख रहे हो english में क्या पूछ रहे हैं वो लोग, कितने खतरनाक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बट आपको आंसर देना ही होगा उसका। अब देखो बच्चों इनमें देखो, रेन बारिश, मिस्ट धुंध, क्लाउड बादल और फॉग। बताओ इनमें से कौन सा अलग है बच्चों? इन चारों में से अलग हमारा कौन सा बनेगा? यस प्यारे बच्चों, ऑल राइट, बहुत अच्छे। देखो बच्चों अगर मैं कहूँ आपको मिस्ट, क्लाउड और फॉग, ये तीनों चीजें क्या करती हैं, धुंधला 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 कर देती हैं, जबकि रेन इनमें सबसे अलग है। रेन जो होती है वो बच्चों सबसे अलग होती है। ये तीनों के तीनों एक जैसे हैं, क्लाउड का होना, मिस्ट का होना, फोग का होना, देखो धुंधला सा कर देते हैं और बारिश इनसे अलग है, वो क्लैरिटी लाती है। जी बच्चों बिल्कुल ठीक है। तो रेन अलग हो जाएगी, वो इस धुंधलेपन को साफ कर देती है। हम कहते हैं पॉल्यूशन हो गया दिल्ली में, बारिश हो जाए तो सब कुछ साफ हो जाएगा। क्लाउड नहीं बेटा, जी राहुल मुझे बिल्कुल पता है बेटा, मैं करता हूं उसका। फिर देखेंगे इनमें seminar, semi circle, semifinal, semi liquid. देखो सेमी वर्ड जहां पे आ जाए तो इसका मीन्स होता है बच्चों अर्ध। अगर मैं कहता हूं सेमी सर्कल तो सेमी सर्कल का मीन्स इससे हो गया, ये पूरा सर्कल बनेगा। तो हम सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं अभी, इसकी, ना कि इसकी, सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं। तो आधा सेमीफाइनल, आधा फाइनल, सेमी लिक्विड, आधा लिक्विड। तो बच्चों अलग इसमें क्या बन गया, सेमिनार, क्योंकि सेमिनार का मीन्स ही अलग होता है। एग्जैक्टली बच्चों बहुत अच्छे। तो हमारा आंसर यहां पे सेमिनार बनेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। रिंग गोल गोल होता है, ऑर्नामेंट है ना, ऑर्नामेंट कुछ भी हो सकता है, बेंगल चूड़ियां होती है, और नेकलेस बच्चों गले का हार होता है। नेकलेस गले का हार होता है ना, नेक यानी गर्दन में पहने जाने वाला। तो देखो ये तो ये अंगूठी है जिसे आप सबसे पहले पहना के आते हो जब शादी करने जाते हो, फिर बैंगल चूड़ियां भी देते हो, नेकलेस भी देते हो, और ये सारे ऑर्नामेंट हैं बच्चों। तो इनमें अलग अगर हम देखेंगे तो क्या ब-, अरे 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 ऑर्नामेंट तो ये भी है, ये भी है, ये भी है, फिर बैंगल अलग हो जाएंगी। बताओ कैसे अलग करोगे? अगर हम इसमें देखें तो बच्चों ऑर्नामेंट ही अलग, क्योंकि ऑर्नामेंट जो है उसका मीन्स है आभूषण। ऑर्नामेंट का मतलब होता है आभूषण। ये भी आभूषण है, ये भी आभूषण है, तो ये कलेक्टिव नाउन बन गया, सॉरी कॉमन नाउन, जबकि ये तीनों प्रॉपर नाउन है। समझ में आ रही है? मतलब इसको अगर हम करेंगे तो ये, ये सब आएंगे। बिल्कुल ठीक है बच्चों। नंबर फाइव, वॉयलेट, इंडिगो, पिंक या फिर बच्चों ग्रीन। बताओ जरा। ये बैंगनी होता है, ये, अ, नीला होता है, और ये बच्चों पिंक होता है, गुलाबी, और ये ग्रीन होता है। तो बताओ इनको कैसे अलग-अलग करोगे आप? How to make them different? Pink, बहुत अच्छे बच्चों, <laughs> यही आंसर दिया है। अगर आप पिंक को देखोगे तो पिंक अलग दिखाई देगा आपको। ये देख रहे हो आप, ये पिंक है, ये पिंक है। और अगर मैं आपसे दूसरे कहूं, जैसे यहां पे इंडिगो, इंडिगो कौन सा बनेगा? यही तो बनेगा ना इंडिगो। और बच्चों ग्रीन आप इसमें जानते हो, ये रहा, ये रहा ग्रीन। वॉयलेट, वॉयलेट कौन सा है इसमें से?
कहां गया? चलो जो भी है, नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं। वैसे इसमें जो आंसर दे रहा है वो कह रहा है विबग्योर। पढ़ा है सब बच्चों ने कि नहीं पढ़ा है? विबग्योर का मीन्स होता है कि ये हमारा वो जो होता है ना, क्या कहते हैं इसको, रेनबो। ये बच्चों रेनबो के कलर्स होते हैं। वी का मीन्स है वॉयलेट से, आई का मीन्स है इंडिगो से, बी का मीन्स है ब्लू से, जी का मीन्स है ग्रीन से, वाई का मीन्स है येलो से, ओ का मीन्स है ऑरेंज से, और बच्चों आर का मीन्स है रेड से, है ना। इसीलिए रेड, क्योंकि इसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है, इसको बच्चों किसमें यूज किया जाता है, ट्रेन के सिग्नल के रूप में, है ना। ये रीजन है सबसे बड़ा। तो इनमें सारे ये भी है, ये भी है, लेकिन इसमें पिंक नहीं है, इसलिए पिंक को अलग कर दिया गया। तो हम बच्चों कैसे करेंगे, रेनबो के कलर्स भी हमें विबग्योर पता होना चाहिए। अगर आपने साइंस पढ़ी है, फिजिक्स पढ़ी है, टेंथ ट्वेल्थ में पढ़ी है, विबग्योर आपने जरूर पढ़ा होगा। बोलो बच्चों याद आ रहा है कि नहीं? हाँ जी बिल्कुल, बहुत अच्छी। अगला देखेंगे आप 106, देखो क्या कहता है, there is no more room for you in this compartment. तो बच्चों क्या ये सही है यहाँ पे या इंप्रूवमेंट चाहिए? There is no more seat, there is no more space, there is no more accommodation या नो इंप्रूवमेंट। <coughs> तो हम कैसे करेंगे इसको सही? गुड बच्चों, बहुत अच्छे, सही आंसर कर रहे हैं सभी लोग। स्पेस, ओके राइट बच्चों, <clears throat> याद रखो, मैं आपको बता दूं बच्चों, ट्रेन का जो कंपार्टमेंट होता है उसमें बैठने के लिए हमारी जो जगह होती है उसे रूम कहते हैं। क्या आप जानते हैं इस बात को? ट्रेन में बैठने के लिए जो हमारी सीट होती है उस सीट को बेसिकली हम रूम कहते हैं। The time we use, there is no room, there is no more room for you in this compartment, ये बिल्कुल करेक्ट है। तो बच्चों इसमें कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं बनेगा, आंसर आपका डी जाएगा। आंसर आपका क्या बनेगा यहां पे? ये बच्चों डी होगा, नो इंप्रूवमेंट एट ऑल, क्योंकि हम उसे रूम ही कहते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ 107। देखो 107 क्या कहता है आपको? ये कहता है बच्चों कि no sooner he has returned home than his mother felt happy. सब बच्चे मुझे बताएंगे यहां पे कौन सा रूल लगेगा, इस बीच में क्या डिफरेंस बनाएंगे आप, क्या इंप्रूवमेंट करेंगे?
क्या इंप्रूवमेंट करेंगे बच्चों बताओ मुझे। ओके भाई सीधी सी बात है, आपको पता है नो सुनर के साथ देन आता है, ये हमें ऑलरेडी पता है, तो ये डन हो गया। नो सुनर ही हैज, अब हैज के साथ में रिटर्न्ड है, थर्ड फॉर्म होगी करेक्ट, लेकिन बच्चों यहां पे एक चीज नहीं हुई जिसको हम कहते हैं इन्वर्जन। जब हमारा सेंटेंस नो सुनर या फिर बच्चों देखो किससे, स्कैर्सली से, हार्डली से, और बच्चों नेवर से, सेल्डम से, आइदर से, नाइदर से, इनसे अगर शुरू हो तो वहां इन्वर्जन होता है। इन्वर्जन का मीन्स है वर्ब पहले और बच्चों सब्जेक्ट बाद में। देख पा रहे हो आप लोग, ये रूल लगता है इन्वर्जन का। तो इसका मतलब आप क्या करेंगे यहां पे, नो सुनर ही हैज नहीं, नो सुनर हैज ही। तो देखो किसमें है, had he, he had, did he, है ये कहां गया? मुझे ऐसा लगता है कि यहां पे हेड ही होगा, है ना, तो हैड ही रिटर्न्ड, आंसर आपका ए बन जाएगा। आंसर आपका क्या बनेगा यहां पे, ए बनेगा बच्चों। तो वहां पे हैज उसने लिख दिया है, बट बेसिकली वो हेड है, had plus V three. Clear हो गया सब बच्चों को जी। कीर्ति बेटा डिड नहीं, डिड तो तब होता है जब वहां पे we one होती, तब तो फिर वहां पे हैज हेड नहीं लगता, वो बात अलग हो जाती, तब खाली रिटर्न्ड होता, तब हम डिड लगाते। अगले क्वेश्चन को देखो बच्चों, will you lend me, will you lend few rupees in this hour of need. तो जब वो कहता है लेंड फ्यू रुपीज, इसमें क्या, lend me any rupees, borrow me a few rupees, lend me a few rupees, क्या बनाएंगे आप इसमें? What should be there? Okay, C कह रहे हैं बच्चे, राइट। देखो जो बच्चे वो कहते हैं कि will you lend me few, अगर मैं कहूंगा फ्यू रुपीज, सब बच्चे ध्यान से देखेंगे तो बच्चों इसका मतलब है फ्यू का मतलब है नो रुपीज। लेकिन जब मैं कहता हूं अ फ्यू, इसका मतलब है कुछ रुपए, यानी कि पूरे तो नहीं, अधूरे हैं, यानी कि चाहिए मुझे दस, तुम पांच दे दो, लेकिन प्लस यानी कि हैं रुपए। और अगर मैं the few कहता हूं तो इसका मतलब है जितने भी हैं सारे, ऑल। ये काउंटेबल के लिए आता है। अब जब हम are of need में किसी से मांग रहे हैं तो भाई हम फ्यू क्यों मांगेंगे, नो रुपीज क्यों मांगेंगे, हम अ फ्यू मांगेंगे। लेंड मी अ फ्यू, क्योंकि बोरो का मीन्स है उधार देना और लेंड का मीन्स है उधार लेना। हाँ सॉरी, लेंड का मीन्स है उधार देना, बोरो लेना। तो यहां पे हम किसी और को कह रहे हैं तो हम उसे लेंड कहेंगे, लेंड मी, मुझे दे दो उधार, few rupees, a few rupees. तो ये पॉजिटिव की बात करेगा।
अगला देखो बच्चों, are you more cleverer than us, बताओ इसमें क्या गलती होगी? <coughs> Are you more cleverer than us, what should be the error in this sentence? क्या सेंटेंस में एरर होगी, जरा हमें बताइए। ओके गुड बच्चों, ध्यान से देखो, क्लेवर में ई आर लगा के आपने कंपैरेटिव डिग्री बना ली, तो भाई मोर की क्या जरूरत है, बनेगा are you cleverer than us. तो हमारा जो आंसर बनेगा यहां पे ये बनेगा, जो आप इसमें चेंज करेंगे वो बनेगा cleverer than us, C answer बनेगा। बाकी देखो क्लेवरर टू अस, ये तो गलत ही होगी बात, ये कोई बात ही नहीं है, मोर क्लेवरर आएगा ही नहीं, और नो इंप्रूवमेंट नहीं, इंप्रूवमेंट चाहिए, ये भी खत्म हो गया, तो आंसर आपका सी बनेगा। पकड़ में आ रही है सब बच्चों को? हाँ, मोर नहीं आएगा, बस ये समझ लो। One, one one zero, in accordance to your instructions we have remitted the amount in the bank. तो यहां टू की जगह आपको देखना है, in accordance to your instructions या बच्चों कुछ और आएगा, इसी का आपको आंसर करना है। क्या बनाएंगे आप लोग? ओके विद, बिल्कुल सही बच्चों, अकॉर्डेंस विद होता है, यानी अगर मैं कहूं accordance with the rules, accordance with the instructions, accordance with the principles, तो यहां पे टू की बजाय हमारा विद बनेगा, तो answer would be C. Correct बच्चों? चलिए ठीक है, अब देखो आज हम 110 क्वेश्चन यानी कि यहीं तक क्वेश्चंस अपने करेंगे। 20 क्वेश्चंस वी हैव टेकन, या जितने भी किए हैं आपने देख लिए इसमें। तो आज हम इतने क्वेश्चंस करते हैं, कल फिर मिलेंगे बच्चों, फिर से क्वेश्चंस करेंगे। और मुझे खुशी है कि जब भी समय मिल रहा है, मैं जब भी इसको लगा रहा हूं तो बच्चे आ रहे हैं और बच्चे अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो बच्चों लगे रहो इसी तरह से। मीनू, रीना, कीर्ति, रूबी, राखी, आ, जी, ए बी एस, ठीक है, राखी, आ, रीना, राधा एंड एवरीबॉडी। तो चलिए बच्चों ठीक है, एनवीएस के मोक लगवा दो, ठीक है ठीक है ठीक है बच्चों, thank you so much. Exam का बेटा यूपी वाले का भी पता नहीं चला, एनवीएस का आपका है ही और डीएसएसबी का आने वाला है। तो लगातार वर्क करते रहो, बाकी सब कुछ ठीक होता रहेगा बच्चों। थैंक यू बच्चों, thank you so much, have a great time and bye bye.